हेलो एवरीवन इस्टुडियो में देख लेते हैं ओएंजी सी याने के और नेचरल गैस के स्टॉक को स्टॉक की गरंड प्राइस की बात करेंगे दो 307.10 की गरंड प्राइस चल रही है पिछले एक साल में काफी शांदा रिटन हमें स्टॉक में देखने को मिले हैं अब स्टॉक में हमें यहां पे ब्रेकाउट देखने को मिला ब्रेकाउट के बाद में आप देख सकते हो काफी शांदार तीजिए अपसाइड में हमें कंटिन्यू होते वे दिखाई दे रहे हैं स्टॉक जो है 52 वीक हाई पे हमें कारोबर करता हुआ दिखाई दे चुका है बीटीजी अपसाइड में हमें कंटिन्यू होते वे दिखाई दे सकती है जो पहले यहां पर रिजिस्टन्स का काम कर रहा था वो सपोर्ट बन जाएगा इनकेस आप यहां पे देख सकते हैं फॉल किया था यहां पे हैमर भी बना है एक्जैक्ली यहीं पे सपोर्ट लेके कंडल क्लोजिंग दे चुकी है तो इसका मतलब क्या है जो रिस्टन्स था पहले वह आप सपोर्ट बन चुका है तो स्टॉक में यहां से हमें अच्छा-कासा बाउंस और भी देखने को मिल सकता है इनकेस यहां पे फॉल भी होता है तो यहां पे सपोर्ट लेके ऊपर कियो करने को मिल जाएगा तो टेकनिकल चार्ट पर आपको सारी यह समझ में आ चुके होगी तो चलते हैं टिकर टेप वेब साइट पे दूस्त अभी तक आपने डीमेट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो फ्री डीमेट अकाउंट ओपन लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे करन फ्राइस देखने को मिल जाएगी असबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्कोर काड की तो परफार्मस जो है लो देखने को मिल रही है वेलिवेशन इसका जो है एवरेज बता रहा है और ग्रोथ की बात करेंगे तो एवरेज हैं प्रोफिटिबिलीटी हाई है जो की काफी इच्छी बात है और सबसे में इंपोर्टन दो चीज जो होते हैं एंट्री पॉइंट और रेड फ्लैग अभी दिखिए एंट्री पॉइंट बता रहा है तो इसका मतलब क्या है स्टॉक अंडर प्राइस डपी है और बोर्ट जोन में भी नहीं है तो एस पर टिकर्टे वे मिल जाता है जैसे कि आप सभी को पता है एनर्जी सेक्टर लेड कमपनी है लार्ज कैप है इसका मार्केट कैप हमें यहाँ पे देखने को मिलता है 383,384 करोर का जो की काफी बड़ी कमपनी है और अगर हम बात करेंगे यहाँ पे स्टॉक में मॉडरेट रिस्क हमें देखन को मिल जाता है ठीक है अब हम बात कर लेते हैं फोर का स्ट रेटिंग की अनरलिस्ट हमें क्या सला देते हैं पाइंग कि फोर्कास रेटिंग में आप देख सकते हो 25 ऑनल इस्ट जो 68% बाइंग की सला दे रहे हैं जो की काफी अच्छी सला हम इसको consider कर सकते हैं और ओरल सारी चीजे हमें positive देखने को मिल रही है इसका जो है scorecard positive है analyst rating forecast जो है हमें यहाँ पर positive देखने को मिला है technical chart भी positive है तो हो सकता है आने वाले दिनों में stock में और भी अच्छी तीजी continue होते वे दिखाई देख सकती है दोस्तों इसे बहुत सारी वीडियो अनलसिस के हमारे चैनल पर अप्लोड कर दिये गये हैं अगर आप उडियोस को नहीं watch किये हैं उडियोस को भी ज़रूर watch करें वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल परपस के लिए बनाए गई है कोई भी बाइंग रिकमेंडेशन इस वीडियो में नहीं दी गई है दोस्तों आज की स्वीडियो में सिर्फ इतना ही था वीडियो अच्छा लगाए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें चैनल पर वेली बार आए तो भी चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए मिलते हैं तब तक के लिए टेक केर